मैं ओला में दो महीने काम कर चुका हूँ और मुझे ठीक ठाक एक्सपीरियंस हो गया है। ये वाला मेरा वीडियो भी काफ़ी टाइम से पेंडिंग पड़ा हुआ था, तो सोचा बना देता हूँ और आपको बता देता हूँ कि ओला में अपनी बाइक कैसे लगा सकते हो आप, कितना काम करके, कैसे काम करके आप कितना पैसा बना सकते हो। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने कुछ क्वेश्चंस भी ऐड किए हुए हैं दूसरों के वीडियो से उठा उठा के, जिसमें जैसे कमेंट में किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा था, मुझे लगा कि ये वैलिड क्वेश्चन है तो मैंने उसको उठा के इस वीडियो के लास्ट में ऐड किया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको ओला में ज्वाइन कैसे करना है, अपनी बाइक लगानी कैसे है। अ, मैंने बहुत सारे वीडियो देखे, उसमें लोग कहते हैं कि आपको ओला की वेबसाइट पे जाना है, उसमें फॉर्म फिल करना है, अपनी डिटेल डालनी है और फिर वहाँ से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल आएगा। पर मुझे नहीं आया था, मैं सही बता रहा हूँ। मैंने जो तरीका यूज़ किया है बहुत सिंपल था। मैंने पहले फॉर्म फिल किया, कोई कॉल नहीं आया। फिर मैंने गूगल मैप पे सर्च किया ओला ऑफिस और चुपचाप मैप में देख के पहुँच गया वहाँ पे। कुछ लोग बैठे हुए थे अपनी कार ऐड करवाने के लिए, मैं भी वहीं जाकर बैठ गया। तो आपको भी बस यही करना है, गूगल में, गूगल मैप में सर्च कीजिए ओला ऑफिस, आपके एरिया का जो भी ऑफिस है वो आपको दिखा देगा, वहाँ चले जाइए और वहाँ पे किसी भी पर्सन से बोल दीजिए भैया मुझे अपनी बाइक इसमें ऐड करानी है, वो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगेगा। अब आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड, जो कि आपका प्रूफ है कि आप कौन हो। भाई अगर कल को आप गाड़ी कहीं ठोक देते हो या फिर किसी का कुछ सामान उठा ले जाते हो तो उनके पास आपका एक प्रूफ होना चाहिए ना। वैसे I know कि कोई उठाता नहीं है, पर वो एक प्रूफ के लिए मांगते हैं आधार कार्ड। और बाइक का आरसी होना चाहिए कि बाइक किसके नाम पे है, इंश्योरेंस होना चाहिए, और आपको अपनी बैंक की पासबुक लेके जानी पड़ेगी, क्योंकि मान लीजिए कोई आपको ऑनलाइन पैसे पे करता है, आपको कैश नहीं मिलता है, ऑनलाइन बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, तो वो आपके bank account में सेटल हो जाएगा, यानी आपके bank account में पैसा आ जाएगा दो दिन के अंदर अंदर। और आपको चाहिए होगा ड्राइविंग लाइसेंस। अब मेरे केस में क्या है कि मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस था नहीं, ठीक है, तो मैंने क्या किया कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई किया, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर लेके मैं चला गया और उनको बता दिया तो काम हो गया। आप भी ऐसा कर सकते हो, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर लेके चले जाओ, डीएल के लिए अप्लाई करो, तुरंत आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, वो नंबर लेके चले जाओ और आपका काम हो जाएगा। आप अब आपका वो बनाएंगे कैसे, आपका जो भी आप डॉक्यूमेंट लेके जाओगे ना, आपको पहले खड़ा करेंगे, आपकी एक फ़ोटो क्लिक करेंगे, एक ही बंदा रहेगा, वो पाँच मिनट के अंदर अकाउंट बना देगा, फ़ोटो क्लिक करेगा, आपके आरसी की फ़ोटो क्लिक करेगा, बाइक की नंबर प्लेट की फ़ोटो क्लिक करेगा और आधार कार्ड की फ़ोटो क्लिक करेगा, पासबुक की फ़ोटो क्लिक करेगा, बस हो गया, अकाउंट आपका बन गया। अब वो आपसे एक OLA partner app download करवाएंगे, उसको download करना है, अपना जो भी आईडी आपका बना है उसे लॉगिन करना है और 30 मिनट के अंदर आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, यानी आप तुरंत राइड ले सकते हो। मेरे केस में मैं गया था और मुश्किल से 20-25 मिनट या फिर मैक्सिमम आधे घंटे हुए होंगे, मेरा अकाउंट बन के तैयार था और मैं मुझे राइड भी मतलब ऑन हो गई थी मेरी कि मुझे राइड आ सकती थी उस वक्त। अब बात करते हैं कि आपको OLA partner app use कैसे करना है। I know कि अगर आपने अकाउंट बना लिया है तो आप यूज़ तो कर ही लोगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पर फिर भी एक मोटा मोटा आइडिया बता देता हूँ कि जब वो आपसे ऐप download करवाएंगे तो आपको ऐप ओपन करना है।
वो परमिशंस मांगेगा आपसे एक एक करके, आपको उसको सारी परमिशन देनी है। जिस मोबाइल नंबर से आपका अकाउंट बना है उस मोबाइल नंबर को डालना है, एक ओटीपी आएगा उसको डालना है, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। अब उसमें मैप सेक्शन दिखा रहा होगा और सबसे ऊपर आपको दिखाएगा ऑफ ड्यूटी, तो उस ऑफ ड्यूटी को आपको चेंज कर देता है, कर देना है ऑन ड्यूटी में। यानी कि अब कोई भी राइड आनी होगी आपके आसपास के एरिया से, कोई भी राइड कोई बुक करेगा ओला में, तो आपके फ़ोन में एक आएगा एक्सेप्ट करने का ऑप्शन कि क्या आप इस राइड को एक्सेप्ट करना चाहते हो या फिर अभी आप बिजी हो। तो अगर आप एक्सेप्ट करना चाहते हो तो एक्सेप्ट पर क्लिक कर दो, राइड एक्सेप्ट हो गई। अब आपको मैप में दिखाएगा कि यूज़र कहाँ पर है, आपको जाके उस यूज़र को रिसीव करना है, बैठाना है, ओटीपी लेना है, फिर उसे वहाँ से बैठा के जहाँ उनको छोड़ना है वहाँ पर पहुँचाओ, उनसे पैसे कैश लो या फिर उन्होंने ऑनलाइन दिया तो ऑनलाइन दो। बस इतना ही, बहुत सिंपल यूज़ है। एक आपको एक मोटा मोटा आइडिया लग गया, बाकी जब आप अकाउंट बनवा लोगे तो आप बहुत अच्छे से यूज़ कर पाओगे इसको। अब बात करते हैं कि पैसा कितना और कैसे मिलेगा। तो आपको पहले मैं बता दूं कि ओला का प्लेटफॉर्म चार्ज ट्वेंटी परसेंट है लगभग। ट्वेंटी परसेंट यानी कि अगर आपको कोई सौ रुपये की राइड मिलती है, आप उसको कंप्लीट करते हो तो बीस रुपये उसमें ओला का हो गया, अस्सी रुपये आपका हो गया, ठीक है। उस राइड को आपको देने के लिए और ये पूरे प्लेटफॉर्म को हैंडल करने के लिए बीस परसेंट वो चार्ज करता है। अब कुछ लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, कहते हैं कि भैया हमें पैसा कैश में दो ताकि ये जो बीस परसेंट है हमें ओला को देना ना पड़े। और ये मुझे बहुत ही चूतियाप वाला रीज़न लगता है। मतलब आपने, आपने सौ रुपये कैश ले लिया तो वो जो बीस रुपये है वो आपके अकाउंट में माइनस में हो गया। कोई और बंदा अगर कभी ऑनलाइन राइड बुक करेगा जिसमें उसने ऑनलाइन पैसे दिए होंगे, उसमें से कट जाएगा। और अगर सब आपको कैश देते हैं तो आपके अकाउंट में ज़्यादा माइनस हो जाएगा ना, तो आपको राइड देना कम कर देगा वो। और उस केस में आपको अपने बैंक से उन्हें पैसे पे करने पड़ेंगे जितने भी उनके चार्ज हुए, यानी कि आप ओला का हिस्से का नहीं खा सकते हो, ठीक है। आपको सिर्फ अपने हिस्से का अस्सी परसेंट ही मिलेगा। तो कैश ऑनलाइन भूल जाओ। ऑनलाइन अगर आपको मिलता है तो दो दिन के अंदर आपके bank account में सेटल हो जाएगा, और, और कैश मिलता है तब तो पूरा का पूरा कैश आपका हुआ, पर ओला अपना ट्वेंटी परसेंट ले लेगा, तो उस चक्कर में परेशान मत होना। अगर आपको कम टाइम में ज़्यादा राइड चाहिए, ज़्यादा पैसे बनाने हैं, तो उसका मैं आपको सिंपल सा आइडिया बता देता हूँ कि सुबह छः बजे से दस बजे तक आप ऑनलाइन रहो, ऑन, ऑन ड्यूटी रहो। क्या होगा ना कि कई बार बच्चों के एग्ज़ाम होते हैं सुबह सुबह, और सुबह सुबह टैक्सी वैक्सी ज़्यादा चलती हैं नहीं, तो और वो एग्ज़ाम देने के लिए राइड बुक करते हैं, क्योंकि सिंगल बच्चा है वो बाइक पे बैठ के चला जाएगा। किसी को रेलवे स्टेशन जाना है तो वो बुक करते हैं, किसी की कोचिंग है वो बुक करते हैं। अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मुझे सुबह सुबह ज़्यादा राइड मिलती थी, रात को हल्की फुल्की, और दिन में तो बहुत कम। तो अगर आपको कम टाइम में ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो आप सुबह से दस बजे ग्यारह बजे तक ऑन रह सकते हो। अब आते हैं कुछ क्वेश्चंस पे जो कि मैंने दूसरे लोगों के वीडियो के कमेंट सेक्शन से उठाए हैं। तो एक बंदा पूछ रहा था कि क्या हम लोन पे ली हुई बाइक को लगा सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा सवाल था कि क्या हम स्कूटी लगा सकते हैं? तो भाई बिल्कुल लगा सकते हो, मैं स्कूटी ही चलाता था, मेरे पास एक्टिवा थी और मैं वही लगवाया था ओला में।
फिर एक आदमी ने पूछा है कि एक राइड पे कितना देता है। तो देखो यार, ये तो आपको पता ही होगा कि राइड की डिस्टेंस पे डिपेंड करता है कि एक राइड पे कितना देता है। पर आपको एक मोटा माटी आइडिया के लिए बता दूँ, अगर बारह तेरह किलोमीटर लंबी एक राइड आपको मिलती है दिन के समय में तो सौ से एक सौ बीस रुपये आपके बन जाएंगे। और वही राइड आपको अगर रात दस बजे के बाद मिलती है बारह तेरह किलोमीटर की, या फिर साढ़े नौ बजे के बाद मिलती है, तो साढ़े तीन सौ रुपये तक आपके बन जाएंगे एक राइड से। फिर एक इंसान ने पूछा है कि कॉमर्शियल नंबर लेना ज़रूरी है क्या? तो मुझे तो नहीं लगता है कि बाइक में कॉमर्शियल नंबर मिलता भी है, पर अगर आप कार लगवाना चाहते हो ओला में तो कॉमर्शियल नंबर ज़रूरी है। तो लास्ट क्वेश्चन है कि पाँच छः घंटे काम करके कितना बना सकते हैं। तो देखो यार, अब अगर आप दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद जैसे टीयर वन सिटी में रहते हो तो आप पाँच छः घंटे काम करके आराम से आठ सौ रुपये तक बना लोगे। हो सकता है सौ दो सौ रुपये, दो सौ रुपये उसमें पेट्रोल का काट लो, छः सौ आपका बच जाएगा। और यहाँ इलाहाबाद में मैं पाँच छः घंटे काम करके तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये बना लेता था, जिसमें लगभग मेरा मान लो सौ रुपये पेट्रोल का चला गया, ढाई सौ रुपये तक बच जाता था पाँच छः घंटे में। वो पेट्रोल का, आजकल पेट्रोल का प्राइस भी बड़ा बढ़ गया तो उसको भी देखना पड़ेगा। तो वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब बटन पे कूद जाना चाहना अगर आपकी इच्छा है तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना। कोई प्रेशर नहीं है, मैं बंदूक नहीं लगा रहा हूँ आपके सर, सर के ऊपर, एकदम टेंशन फ्री होके बैठो। और अगर मैंने कुछ क्वेश्चन मिस कर दिए हो दूसरों के कमेंट से उठाने में, तो इस बार आप नीचे कमेंट कर देना, अपने ही कमेंट से उठा लूँगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।